नमस्कार सातियों आज जिस तरह से दिल्ली के हालात बने हैं, दिल्ली के तमाम समाचार पत्रों में सराब मिपी को लेकर के सुर्खियां हैं। कोई ऐसाद समाचार पत्र नहीं हैं, जहां पर सराब की खबरे ना हो, लंबी-लंबी कतारे ना हो। ये देश की राजधानी दिल्ली है, जिस दिल्ली सहर की पैचान कभी फ्लाइवर सिटी और विकास के नाम पर होती थी, दुख के साथ कहना पढ़ रहा है कि सहर में सरकार नाम की कोई चीज नहीं हैं। मुख्य मंत्री चुनावी टूर पर हैं, इस सहर की जिम्यावरी जिन मंत्रियों पर थी, वो मंत्री जेल में हैं। जेल में बैठे मंत्री भी आज बगर किसी डिपार्टमेंट के जेल में बैठे हैं। एक मंत्री पर बड़े गंभीर आरोप हैं, भुष्टा चार की। और लगातार हम ये बात कहरे हैं कि अर्विंद की कैबिनेट के लगवग 80% मंत्री या तो जेल की हवा खा चुके हैं। या जिन पर संगीन आरोप है। तो आखिर इस दिल्ली की सरकार है कहां। इसलिए मैं कहता हूँ कि इस सहर में सरकार नाम की कोई चीज नहीं है, क्यों नहीं है, ये भी मैं कहना चाहरा हूँ। सरकार खुद जो है आज ठेकेदार बन गई है। अर्विंद केजिरिवाल जिस तरह से सासन चला रहे हैं। दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि कुरोना काल में जो व्यक्ति छुपके बैट गया हो, आक्षिजन का क्राइसिस हो, मजदूरी का क्राइसिस के बीच आबाकारी नीती बना करके अर्विंद केजिरिवाल लेकर के आते हैं। सरामाफियाओं के साथ बैटके उस अवशर को ढूंडते हुए, एक ऐसी नीती थोपते हैं, और उस नीती के एहर जो दूस्परणाम आए, ये सहर सराव की राजभानी के रूप में जाने जाने लगा, जो मैंने अभी आपको कुछ प्रैस की कटिंग्स दिखाई हैं। मुख्य मंत्री के पास कोई विभाग नहीं, वो चुनाव में वैस्त रहते हैं, उनके पी ड़ूडी के बड़े महत्पून वैक्ती हवाला कांड में दोसी हैं, कई महिनों से जेल में हैं, उनके खुद के वित्मंत्री पर रष्टचार के घंभी रारोप हैं, तो एक सबसे महत्पून वैक्ती जेल में बन थे और दूसरा जेल जाने की तियारी में हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि यहां सरकार नाम की कोई चीज है नहीं, पुरानी सराब नीती को बदल करें, नई नीती लाने का आप काम करते हैं, किसी से राय मसवरा नहीं करते हैं, जबकि चुन माफियाओं को यह सहर बेच डाला और उसी का नतीजा रहा कि सहर को इक नहीं पहचान मिली, जिसका विरोध कॉंग्रेस पार्टी लगातार करती रही, हजारों लोग इस योजना को थोपने के बाद बिरोजगार हुए जो सरकारी दुपानों पे काम किया करते हैं, आज थारा नौन कंफर्मिंग छेतर वाले विधान सवाद छेतर में मात्र पांच दुपाने हुआ करती थी, जो की बढ़ा करके 216 दुपाने कर दी गई, यह उधारन इस बात का कि इस सहर में सरकार नाम की कोई चीज नहीं है, जनता सडक पर थी, भुकमरी से परेशान थी, दिये गए, इसलिए मैंने पूर में भी कहा है, फिर मैं यह बात कह रहा हूँ, जाच इरिंसियों को इस पे भी जाच करनी चाहिए कि कितने भाजपा के निताओं के पास सराब के ठेके हैं, कितने आम आदवी पार्टी के कारिकरता और निताओं पे ठेके हैं, कितने आम रहना चाहता हूँ, और इस लाइसेंस माटने में जो करोड़ो रुपे का लेंदेन हुआ, जो भष्टा चार हुआ, ये भी एक बड़ा वीशे है जाच का, तो आनन फानन में जब ये आरोप सरकार पे लगते हैं, इनके मंत्री पे लगते हैं, और लेटन गवर्नर साब ज होसना की जाती है, कि एक तारिक से तमाम सराव के ठेके दिल्ली में बंद कर दिये जाएंगा, और पुरानी नीती पर काम किया जाएगा, अब इस्तिती ये कि ये सरकार इस तरह का तो ताना साही आदेश दे रही है, क्या वाकरी सरकार दे सकती है, क्या इस मुल्क में इस र दो या तीन दिन राइडे थे ये इस्तिती उत्पन हुई है कि आज फिर से जो इलीगल सराब के धंदे में जो लगाता निंतर काम करें उनको मौके दिये गए आफसर दिये गए आज दिली के तमाम ठेके बंद हैं लेकिन गुजरात की तरह कहीं दिली को तो नहीं बना दिया पाई हैं और ना नए नीती के तरह जो ठेके बंद हुए हैं वो भी बंद करके बैट गए तो दिली को सराब माफियाओं को सौप दिया गया है ये मैं कहना चाहता हूं और एक महीने के अंदर फिर से कहा जा रहा है एक महीने के लिए साइद इनकर लाइसन्स को बढ़ाया जाएगा तो किस तरह से नीती को वापिस लेते हैं नए परानी दुकानों को खोलने की बात करते हैं और फिर उपमुखे मंतरी कहते हैं जो कल शाम को आदेश दिया गया है कि एक महीने का लाइ इपनेंट गवर्नर से कोई बात चीत है वगर उनकी अनुमति के यह उप्राज जपाल जो सरकार बारवार जिकर आता है ना वगर उनकी अनुमति के इस तरह के आदेश पारिच कर दिये जाते हैं तो मेरा यह आरोप है कि सहर में सरकार नहीं चल रही है ताना साही रवया चल लगर जाए है यहां किसी की सुनी नहीं जा रही है और उसका नतीजा यह कि दिल्ली को आउबैद सरावबकारियों को आज सौप दिया गया है ये यह इदी हो पाया है तो यह अर्विंद की जो दुर दूसता की कमी कहिए अनुबव कहिए या भरष्टचारी माइंसेट कहि या उसमें एक तरह से भष्टाचार करने की सोच कही है उस सोच के साथ ये सरकार काम करे ही है अतय मैं उप्राज्यपाल महोदे से निविदन करना चाहता हूं कि ये जो सरकार खुद थेकेदार बन गई है उस सरकार को बरखास्त किया जाए और एक भष्टाचारी सराब मंतरी मनीश शिशोदिया को जेल भेजा जाए ये मैं सरकार से मांग करना चाहता हूं उप्राज्यपाल साब से मांग करना चाहता हूं धन्यवाद